आरा के जोकहरी गांव का एक लड़का जो पैसे की तंगी के कारण अपने चाचा के साथ एक ही साइकिल पर बैठकर गाना गाने जाया करता था, जिसने आठ साल की उम्र से ही गायकी में पकड़ जमाते हुए स्टेज शो करना शुरू कर दिया था, जिसने गायकी की वजह से बीच में अपनी पढ़ाई तक छोड़ दी, जो स्टेज शो के लिए घंटों घंटों जागा करता था, उस लड़के की किस्मत माँ सरस्वती और तमाम भोजपुरिया दर्शकों के प्यार दुलार और उसके माता पिता गुरु के आशीर्वाद से एक दिन ऐसी बदलती है कि साइकिल से चलने वाला लड़का आज रेंज रोवर से और ऑडी से चलता है। पूरी दुनिया में उसकी अपनी एक अलग पहचान है। आज वो लड़का भोजपुरी इंडस्ट्री के सुपरस्टार के लिस्ट में पहले नंबर पर आता है, जिसको लोग पावर स्टार के नाम से जानते हैं, जिसके गाने न सिर्फ देश में बल्कि विदेशों में भी बजते हैं, जिसको भोजपुरी इंडस्ट्री का धरोहर के रूप में देखा जाता है, जो भोजपुरी इंडस्ट्री का अभिमान है, जिस पर लाखों करोड़ों भोजपुरिया दर्शक गर्व करते हैं। वो गायक, वो अभिनेता, वो कलाकार अपनी भाषा, अपनी मिट्टी, अपनी परंपरा, अपने लाखों करोड़ों फैंस के साथ बेईमानी करने जा रहा है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं सुपरस्टार Pawan Singh की और हम ऐसा इसलिए कह रहे हैं क्योंकि सोशल मीडिया पर एक खबर सामने आ रही है कि Pawan Singh आने वाले दो चार सालों में भोजपुरी इंडस्ट्री को हमेशा के लिए टाटा बाय बाय बोलने जा रहे हैं। बाकी जब से ये खबर सुने हैं, पढ़े हैं, तब से एक भोजपुरी भाषी, भोजपुरी दर्शक, भोजपुरी श्रोता होने के नाते बुरा भी लगा है और मन में बहुत सारे सवाल भी आए। इसलिए हमको लगा कि Pawan Singh के ऊपर एक वीडियो बनाना है और उस वीडियो में कुछ जरूरी बातें भी करनी है। लेकिन उससे पहले नमस्कार, मेरा नाम है डॉली पांडे, मेरे साथ है कैमरामैन विशाल और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। Pawan Singh को Pawan Singh बनाने वाले भोजपुरिया दर्शक है, Pawan Singh को पावर स्टार का टैग देने वाले उनके लाखों करोड़ों फैंस है। Pawan Singh अगर आज सैंतीस करोड़ संपत्ति के मालिक हैं तो सिर्फ और सिर्फ भोजपुरिया दर्शकों की वजह से। Pawan Singh अगर आज महंगी महंगी गाड़ियों में घूमते हैं, महंगे महंगे होटल में रुकते हैं, सत्तर अस्सी हजार के कपड़ों में गाना शूट करते हैं, दो ढाई लाख का Pawan Singh अगर आज चश्मा पहनते हैं तो सिर्फ और सिर्फ अपने फैंस की बदौलत। लेकिन Pawan Singh अपने फैंस, अपनी जनता, अपने ऑडियंस के इस एहसान को भूलकर अब उसी ऑडियंस के साथ गद्दारी करने जा रहे हैं। जी हाँ, सोशल मीडिया पर Pawan Singh को लेकर एक खबर सामने आई है कि हो सकता है कि Pawan Singh आने वाले दो से तीन साल के अंदर भोजपुरी इंडस्ट्री को हमेशा के लिए छोड़कर चले जाएंगे। अब ये बात सुनकर आपके मन में भी ये सवाल आ रहा होगा कि आखिर जिस भोजपुरी इंडस्ट्री ने Pawan Singh को इतना बड़ा स्टार बनाया, जिस भोजपुरिया दर्शकों ने साइकिल से चलने वाले Pawan Singh को रेंज रोवर पर बिठाया, जिस ऑडियंस को Pawan Singh अपना भगवान मानते हैं, जिस ऑडियंस के प्यार को पवन अपना आशीर्वाद समझते हैं, जो गायक करोड़ों दर्शकों का गुमान है, जिस पर भोजपुरी के एक एक दर्शकों को नाज है, जिसने भोजपुरी इंडस्ट्री में लकीर खींचकर भोजपुरी को विदेशों तक पहुंचाया है, उस ऑडियंस, उस इंडस्ट्री, उस भाषा को छोड़कर Pawan Singh आखिर कहाँ जाने वाले हैं। तो हम आपको बता दें कि मनोज तिवारी, रवि किशन, दिनेश लाल यादव उर्फ निरहुआ की तरह Pawan Singh भी अब भोजपुरी इंडस्ट्री को छोड़कर राजनीति में उतरने वाले हैं और ये बस दो से तीन साल के अंदर होने वाला है, जिसकी तैयारी में Pawan Singh अभी से जुट गए हैं।
अब ये खबर सुनने के बाद Pawan Singh के फैंस को बहुत बड़ा झटका भी लगेगा और लगना भी चाहिए, और एक सच्चे फैन का परिचय देते हुए Pawan Singh से सवाल भी पूछना चाहिए, Pawan Singh से पूछा जाना चाहिए कि अगर इस खबर में सच्चाई है तो Pawan Singh इस खबर को झूठा साबित करने के लिए क्या कुछ करेंगे। उनसे पूछा जाना चाहिए कि Pawan Singh दिल्ली आखिर क्या करने गए थे, और अगर ये खबर सच्ची है तो Pawan Singh से उनका एक एक फैन पूछे कि 32 साल से Pawan Singh ने अपने ऑडियंस को मूर्ख क्यों बनाया। उनसे पूछा जाना चाहिए कि पवन के मन में अपने फैंस के साथ गद्दारी करने का विचार कैसे आया। और सबसे जरूरी बात जो आप सबको पता होना चाहिए कि Pawan Singh को मेरे जैसे और आप जैसे दर्शक और श्रोताओं ने स्टार बनाया है, इसलिए आपका अधिकार है, आपका हक है ये जानने का कि अपने ऑडियंस को भगवान मानने वाले पवन इतने नमक हराम कैसे हो सकते हैं, वो अपने दर्शकों के साथ बेईमानी कैसे कर सकते हैं। क्या वाकई पवन इतने स्वार्थी हो चुके हैं कि वो 12-13 करोड़ वाली ऑडियंस की एक इंडस्ट्री को एक झटके में छोड़कर नेता बनने चले जाएंगे? क्या पवन भूल गए हैं कि उनके गानों से, उनकी गायकी से, उनकी आवाज से लाखों करोड़ों दर्शकों की भावनाएं जुड़ी हैं? क्या पवन को वाकई अभिनेता से नेता बनने की भूख है? ये एक एक सवाल आप Pawan Singh से पूछिएगा। बाकी अगर सच में Pawan Singh ने ऐसा विचार बना ही लिया है तो उनको चुनाव लड़ने से, नेता बनने से कोई रोक तो नहीं पाएगा। लेकिन Pawan Singh को ये कभी नहीं भूलना चाहिए कि साइकिल से चलने वाले पवन को सुपरस्टार Pawan Singh बनाने वाले भोजपुरी भाषा के लोग हैं। उनको विदेशों में घूमने लायक, हेलीकॉप्टर से आरा आने लायक, लंदन में जाकर शूटिंग करने लायक, यूट्यूब पर ट्रेंड करने लायक उसी ऑडियंस ने बनाया है जिसकी भावनाओं के साथ Pawan Singh खेलने जा रहे हैं। बाकी नेता बनने वाले अभिनेता Pawan Singh को अपने उन ऑडियंस के बारे में भी सोचना चाहिए जो अपने गुरु, अपने आदर्श Pawan Singh की एक झलक पाने के लिए भीड़ में धक्का मुक्की करके 4 से 5 घंटे इंतजार करता है, जो Pawan Singh का फोटो टैटू के रूप में अपने हाथ पर बनवाता है, जो Pawan Singh से मिलने के लिए बिहार से मुंबई तक चला जाता है, जो Pawan Singh के नाम पर मारपीट तक कर लेता है। बाकी आपका अधिकार है Pawan Singh से सवाल करना, आप करिए, वरना इंतजार करिए कि अभिनेता Pawan Singh नेता कब बनेंगे। इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं और मिलते हैं ऐसे ही किसी नए वीडियो के साथ। तब तक मुझे इजाजत दीजिए, धन्यवाद।